बहुत खट्टे हो गए नींबू, श्रीगंगानगर में भाव बढ़े, इस बार फसल कम और गर्मी बढ़ने पर दाम और बढ़ेंगे। गर्मी से निजात पाने के लिए जरूरी चीज नींबू की खटास महंगाई के कारण बढ़ने लगी है। श्रीगंगानगर की खुदरा सब्जी मंडी में नींबू का भाव सौ रुपए प्रति किलोग्राम हो गया है। भावों के आसमान छूने से नींबू आम लोगों की पहुंच से दूर हो रहा है। अंदेशा है कि ज्यों-ज्यों गर्मी बढ़ेगी वैसे-वैसे नींबू के भाव और बढ़ेंगे। श्रीगंगानगर की थोक सब्जी मंडी में शनिवार को नींबू 50 से 60 रुपए प्रति किलोग्राम के थोक भाव में बिका। खुदरा सब्जी मंडी में नींबू का भाव सौ रुपए हो गया। थोक सब्जी विक्रेता रमेश कुमार ने बताया कि वर्तमान में केवल 4 से 5 टन नींबू की आवक श्रीगंगानगर में हो रही है, जो मांग के मुकाबले काफी कम है। इस समय कर्नाटक और गुजरात के भावनगर और सूरत से नींबू की आवक हो रही है। इन क्षेत्रों में पिछले साल के मुकाबले इस बार नींबू की फसल बहुत कमजोर रही है, जिसका परिणाम नींबू के दाम बढ़ने के रूप में आया है। रमेश कुमार ने बताया कि पिछले साल नींबू की फसल बहुत बढ़िया रही थी। श्रीगंगानगर में नींबू की बम्पर आवक रही। थोक मंडी में पिछले साल नींबू तीस रुपए प्रति किलोग्राम के भाव से बिका था, जो इस बार गर्मी की शुरुआत होते ही पचपन से साठ रुपए प्रति किलो तक पहुंच गया। उन्होंने बताया कि आने वाले दिनों में नींबू के भावों में और तेजी आएगी। दो महीने बाद मुंबई के निकट चालीस गांव और गुजरात के अहमदाबाद के कड़ी इलाके से नींबू की आवक शुरू होगी, तब भावों में गिरावट का दौर शुरू होगा। खुदरा सब्जी विक्रेता मनोहर लाल गखड़ ने बताया कि मंडी में बहुत कम नींबू आ रहा है, ऐसे में भाव बढ़ रहे हैं। आज खुदरा सब्जी मंडी में नींबू सौ रुपए प्रति किलो के भाव से बिका।
अगर आप भी अपने आसपास की छोटी बड़ी और महत्वपूर्ण खबरों से अपडेट रहना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SBT News को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।